दोस्तों, आप जब भी Voter ID को ऑनलाइन में करेक्शन करने के लिए जाते हैं और सारे एप्लीकेशन फिल करने के बाद लास्ट स्टेप में कैप्चा कोड को एंटर करने के बाद प्रीव्यू एंड सबमिट करने के बाद फाइनल स्टेप में इस एप्लीकेशन को सबमिट करने पर ऐसा एरर आ जाता है। तो इसको मैंने कैसे सॉल्व किया उसके बारे में आपको बताऊंगा, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सेम प्रोसेस को मैंने दोबारा से किया और ये एप्लीकेशन को फिल किया था और फाइनली सबमिट बटन क्लिक करने पर मेरा एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट भी हो गया था और उसके लिए मुझे एक रेफरेंस नंबर भी मिला था। तो उस एरर को मैंने कैसे सॉल्व किया उसके बारे में आपको बताऊंगा। और, और साथ ही में मुझे किसी ने मैसेज किया था कि जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये सवाल भी इसी एरर के रिलेटेड है, तो आप इस सवाल का भी आंसर जानिए क्योंकि आपको इसी में कंप्लीट सोल्यूशन मिलने वाला है। तो सबसे पहली बात है, ऐसा एरर आपको इसलिए आती है, आपने रिसेंटली कोई करेक्शन आपकी Voter ID पर कराया होगा, तब आपको ये बताया जाता है कि आपकी फॉर्म अभी पेंडिंग है और वो फॉर्म या करेक्शन रिक्वेस्ट कंप्लीट होने के बाद ही आप दूसरा एप्लीकेशन को सबमिट कर सकते हैं, तब तक आपको वेट करना होगा। दोस्तों, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के रूल्स के हिसाब से आपका जब रिसेंट रिक्वेस्ट जब तक कंप्लीट नहीं होगा तब तक आप नया एप्लीकेशन या रिक्वेस्ट को सबमिट नहीं कर सकते हैं। लेकिन कुछ लोगों को ये कन्फ्यूजन है कि उनका तो पहले वाला रिक्वेस्ट तो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है और उनका अपडेटेड Voter ID भी मिल चुकी है, जैसे मेरे एक व्यूवर का केस है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जब आप एक रिक्वेस्ट सबमिट करते हैं आपकी Voter ID के रिलेटेड, उसके बाद आपको कम से कम 90 डेज़ का वेट करना होगा, तब जाके आपका दूसरा एप्लीकेशन एक्सेप्ट होगा। अब 90 डेज़ के अंदर आपका पहले वाला रिक्वेस्ट या एप्लीकेशन कंप्लीट हो भी गई हो और आपको Voter ID मिल भी गई हो करेक्शन होके, फिर भी आपको दोबारा से कोई करेक्शन के एप्लीकेशन या रिक्वेस्ट के लिए कम से कम आपको 90 डेज़ का वेट करना कंपलसरी है। उसके बाद ही आपका दूसरा एप्लीकेशन एक्सेप्ट होगा, नहीं तो सेम एरर आता रहेगा। Voter ID के रिलेटेड सारे वीडियोस आपको मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट पर मिल जाएगा, आप ज़रूर उसे चेक कर लीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये वीडियो आपको यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगे तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं एक और नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जय हिंद।